हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? चलिए स्वागत है आपका। और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं लेसन नंबर सेवन। ठीक है, सबसे पहला चैप्टर, सबसे बेसिक से हम स्टार्ट करने वाले हैं, सोर्सेस ऑफ कॉर्पोरेट फंडिंग। ठीक है, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि हम पहले कॉर्पोरेट फाइनेंस पढ़ने वाले हैं, साइड बाय साइड हम स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट स्टार्ट करेंगे और आप पैरेलली भी देख सकते हो आगे चल के। ठीक है, तो let's start with sources of corporate funding. ठीक है, तो सबसे पहले हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे कि कॉर्पोरेट फाइनेंस क्या है। ठीक है, नाम में ही आपका मीनिंग है कि हम कॉर्पोरेट्स के बारे में ही पढ़ेंगे। ठीक है, अदर देन कॉर्पोरेट्स कुछ भी यहाँ हम पढ़ने वाले नहीं है। प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप, एच यू एफ, ये वो जितने भी और स्ट्रक्चर्स आप पढ़ते हो, नॉन कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर जो आप पढ़ते हो उसके बारे में यहाँ कुछ भी नहीं। हम प्योरली कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे, उसके अंदर भी प्राइमरली हम क्या पढ़ने वाले हैं, कंपनीज। ठीक है, कंपनीज में ही हमारा फोकस होगा। ठीक है, वो कैसे फंड्स रेज करते हैं हमको वही पढ़ना है। एक कॉर्पोरेट, एक कंपनी कैसे फंड रेज करती है, क्या अवेलेबल सोर्सेज होते हैं और कैसे वो सिलेक्ट करता है कोई सोर्स को, ये हमको पढ़ना है। अब ये जो आपका पूरा सब्जेक्ट है corporate finance, it's a very beautiful blend of law and finance. ठीक है, फाइनेंस भी है इसमें, काफी जगह आप कंसेप्ट्स पढ़ोगे कि कोई चीज का क्या रोल है, जैसे रेफरेंसेस आएंगे फाइनेंस के टॉपिक्स के, फाइनेंशियल डिसीजंस के टॉपिक्स के बहुत ज़्यादा रेफरेंसेस आने वाले हैं। तो इसमें भर भर के फाइनेंस भी है और भर भर के इसमें लॉ भी है, आए ख्याल में। तो पहले ऐसा था नहीं, ठीक है, पहले ये पूरा लॉ का ही टॉपिक हुआ करता था और पूरा भर भर के आप इसमें लॉ ही पढ़ते थे, बट ऐसा अब नहीं है। इसमें फाइनेंस के भी काफ़ी डिस्कशंस हैं, फाइनेंस के भी काफ़ी रेफरेंसेज हैं। ठीक है, और इसलिए सब्जेक्ट का नाम भी क्या है, कॉर्पोरेट फाइनेंस। ठीक है, फाइनेंस हम पढ़ रहे हैं और फिर उसके अंदर फाइनेंस करते करते लेते लेते कैसे लॉ फॉलो करना है, क्या क्या कॉम्प्लायंसेस करने हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशंस करने हैं, क्या क्या डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स होती है, वो सब हमको साथ साथ में पढ़ना है। तो बहुत ब्यूटीफुली उन्होंने ये ब्लेंड किया है, इनकॉर्पोरेट किया है, फाइनेंस और लॉ को प्रॉपरली ब्लेंड करके आपको ये सब्जेक्ट बना के दिया है। ठीक है, तो स्टार्ट फाइनेंस से ही हो रहा है, स्टार्ट ये टॉपिक फाइनेंस से ही हो रहा है कि फाइनेंस जो फील्ड होती है, फाइनेंस का मतलब क्या है सर? मनी, मनी। ठीक है, मनी या इंडिया के सेंस में आप देखेंगे तो rupee is the money and it is known as the finance. ठीक है, तो पैसा आप कैसे अरेंज करोगे, बिजनेस में पैसा क्यों लगता है और वो कहां से आप रेज कर सकते हो। ठीक है, यही पूरा आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पूरा फील्ड होता है, वहीं से ये स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, तो let's start with the requirement, ठीक है, कि हम बिजनेस में पैसा रेस करते ही क्यों हैं, बिजनेस में पैसे की नीड क्या है। तो आप पढ़ते हो कि पैसा हम लगाते कहाँ हैं, एसेट्स में हम बेसिकली पैसा लगाते हैं। दो टाइप के एसेट्स होते हैं हर बिजनेस में, एक है आपका फिक्स्ड एसेट्स जिसको आप बाद में टेंजिबल इंटेंजिबल में क्लासीफाई कर सकते हो, और एक आता है आपका वर्किंग कैपिटल, ठीक है। फाइनेंस में दो ऐसी चीजें होती हैं, fixed assets and working capital. Fixed assets क्या होते हैं सर? प्रोडक्टिव एसेट्स होते हैं जिनसे आप बिजनेस करते हो, जिनसे आप प्रोडक्शन करते हो, जिनसे आप सर्विसेज देते हो, जिनसे आप जो भी बिजनेस करते हो वो बिजनेस फिक्स एसेट्स को यूज करके ही वो आप ऑपरेट करते हो। क्लियर है? तो फिक्स एसेट्स की एक रिक्वायरमेंट होती है। फिक्स एसेट्स में बहुत सारे अपने एग्जाम्पल पड़े होंगे, आपको हर चीज पता होगी, ठीक है। Land and building, plant and machinery, furniture, fixture, equipments, vehicles, computer, softwares, ठीक है। बहुत सारे ऐसे टाइप के एसेट्स हैं जो अलग अलग टाइप के बिजनेस में आपको लेने पड़ते हैं और उसके बाद ही आप उस बिजनेस को ऑपरेट कर सकते हो, ठीक है। तो वहां पैसे की नीड आती है, वहां मतलब आपको पैसा लगाना होता है। Second is day to day operations, ठीक है। जो भी आपके डे टू डे ऑपरेशंस हैं उसको स्मूथली कैरी आउट करने के लिए you have to maintain a decent working capital, जो आप फाइनेंस में एग्जीक्यूटिव में पढ़ भी चुके हो कि एक प्रॉपर टॉपिक होता है वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। तो working capital basically helps in smooth running of business. Day to day जो आपको पेमेंट्स करने होते हैं, ठीक है, वर्किंग कैपिटल आप रखते ही क्यों हैं? ताकि आपका बिजनेस स्मूथ चले, यानी आप इन्वेंट्री मेंटेन करो, inventory is a part of working capital. फिर है कैश एंड बैंक बैलेंसेस, जो भी आपको पेमेंट्स करने हैं आपके पास सफिशिएंट बैंक बैलेंसेस और कैश बैलेंसेस होने चाहिए ताकि आप वो पे कर पाओ। फिर आपके डेटर्स आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सब होता है आपका वर्किंग कैपिटल, ठीक है। तो वहां भी आपका पैसा लगता है। आप फाइनेंस में पढ़ भी चुके होंगे कि हर चीज में आपका पैसा लगता है। फिक्स एसेट में तो लगता ही है क्योंकि आपको खरीदने होते हैं, वर्किंग कैपिटल में भी आपका पैसा लगता है। जो कैश आप मेंटेन करते हो वो आपके जेब से ही जाती है, जो बैंक बैलेंसेस आपने मेंटेन किए हो आपके जेब से लगे हुए हैं, जो डेटर में अपना आपका पैसा लगा हुआ है वो आपका लगा हुआ है पैसा, क्लियर है। कहीं ना कहीं से वो पैसा लाना पड़ता है, क्लियर है क्या? तो ये पैसा आप कहां से लाओगे? ये जो फिक्स एसेट्स आपको खरीदने हैं, ये जो वर्किंग कैपिटल आपको मेंटेन करना है, ये आपकी होती है नीड ऑफ फाइनेंस। पैसे की ये नीड यहां से आती है और फिर आप सोचते हो कि आपको वो पैसे अरेंज कहां से करने हैं। क्लियर है क्या? Let's start sources of corporate funding, ठीक है। कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट्स का हम पढ़ रहे हैं और फंडिंग यानी कि पैसा कैसे रेस करते हैं, पैसा कहां कहां से कैसे रेस कर सकते हैं, क्या क्या कॉम्प्लायंसेस आपको करने होते हैं, ये पूरा इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे, ठीक है। Let's start. तो कुछ बहुत इंट्रोडक्शन दिया हुआ है कि बचपन से आप पढ़ते आ रहे हो कि दो प्राइमरी सोर्सेज होते हैं पैसा रेस करने के लिए, प्यार से आप उसको डेट और इक्विटी कहते हो। उसके अंदर फिर आप ढेरों इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ते हो, ढेरों हम इंस्टीट्यूशंस भी पढ़ेंगे, ठीक है। बट प्यार से हम फाइनेंस के अंदर दो सोर्सेस की हम बातें करते हैं, इक्विटी एंड डेट, ठीक है। तो इक्विटी डेट, इक्विटी डेट, ये पूरा हम डिस्कशन करेंगे कि डेट का क्या सिग्निफिकेंस होता है, डेट क्यों लिया जाता है, और इक्विटी क्यों लिया जाता है, दोनों के क्या फीचर्स होते हैं। फिर इसमें हम पढ़ेंगे कि इसका एक मिक्स होता है, ठीक है, जिसको आप कहते हो कैपिटल स्ट्रक्चर। तो कैपिटल स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है, ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है, सबके रेफरेंसेस आएंगे। तो आप बेसिकली फाइनेंस इसमें पहले पढ़ रहे हो, ठीक है। Let's start. Corporate funding is the area of finance, ठीक है, ये फाइनेंस की ही एक फील्ड है कि कॉर्पोरेट्स कैसे फाइनेंस रेज करते हैं। Dealing with the sources of funding, ठीक है, फंडिंग यानी पैसा, and the capital structure of the corporations, actions that managers take to increase the value of the firm, ठीक है। कहीं ना कहीं ये डिस्कशन आपने पढ़ा हुआ है कि is capital structure relevant, क्या कैपिटल स्ट्रक्चर डिसाइड करने से आप वैल्यू ऑफ फर्म बढ़ा सकते हो, क्या वो इंपैक्ट होती है। आपने इसके बारे में थ्योरीज भी पढ़ी है CS EXECUTIVE में, क्लियर है। तो हमने पढ़ा है कि yes there is a connection, yes आपके फाइनेंसिंग से, आपके कैपिटल स्ट्रक्चर से वैल्यू ऑफ फर्म अफेक्ट होती है, क्लियर है। ये ज्यादा एक्सेप्टेड फिनोमिना है जो आप रियल लाइफ में भी देख सकते हो, क्लियर है। तो इसीलिए जो मैनेजर्स हैं, फाइनेंस मैनेजर्स हैं, सी एफ ओ हैं, जो भी हैं, वो ये काफी इंपॉर्टेंट डिसीजन मानते हैं कि कैपिटल स्ट्रक्चर कैसे डिसाइड करें, कहां से कितना पैसा उठाएं, इसका फर्क पड़ता है और ये बहुत सोच समझ के आपको डिसाइड करना होता है, क्लियर है। तो वो आप वैल्यू इंक्रीज कर सकते हो अपने फर्म की to the shareholders. And tools and analysis use to allocate the financial resources, ठीक है। कि फिर ये जो आप पढ़ते हो कैपिटल बजटिंग, कि आपने पैसा रेज कर लिया है, अब वो पैसा लगाएंगे कहाँ, दोनों इंटर रिलेटेड डिसीजंस होते हैं, हम पढ़ चुके हैं कि कैपिटल बजटिंग के जो डिसीजंस हैं कि जो प्रोजेक्ट में आपको पैसा लगाना है और उसकी जो फाइनेंसिंग करनी है, investment decisions and financing decisions, याद आ रहा है। तो ये दोनों साथ में ही लिए जाते हैं, क्लियर है। तो ये आप पूरा ये करोगे और फिर आप उसको एलोकेट करोगे प्रोजेक्ट्स में। The primary goal of corporate finance is to maximise और इंक्रीज the shareholders value, ठीक है। याद आ रहा है आपको ऑब्जेक्टिव क्या होता है, याद आ रहा है कुछ? वेल्थ मैक्सिमाइजेशन याद आ रहा है, शेयरहोल्डर्स वेल्थ मैक्सिमाइजेशन हमारा फाइनेंस में अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होता है, तो ये उसी की बात हो रही है, ठीक है, वही हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है। Capital market of any economy act as a fulcrum of economic development, ठीक है, मतलब एक व्हीकल होती है, एक सबसे बड़ा ऐसा कहेंगे इंग्रेडिएंट है जिससे आप ग्रोथ लाते हो। ग्रोथ के लिए पैसा चाहिए होता है और वो पैसा कहां से आता है? कैपिटल मार्केट से, ठीक है। Capital markets help us to raise the finance, वो पैसा मोबिलाइज करने में हेल्प करते हैं आए ख्याल में। और जब तक पैसा मोबिलाइज नहीं होगा, लोगों तक पैसा नहीं पहुंचेगा, बिजनेसेस को पैसा नहीं मिलेगा, वो प्रोडक्शन कैसे करेंगे, और प्रोडक्शन नहीं होगा तो इकोनॉमी डेवलप कैसे होगी, हमारा जी डी पी कैसे बढ़ेगा, क्लियर है। तो पूरे ये साइकिल में कैपिटल मार्केट का बहुत बड़ा रोल है, ये भी आप पढ़ चुके हो, आपको मैं फटाफट याद दिला देता हूं कि दो टाइप के लोग होते हैं भाई, एक है जो पैसा सेव करते हैं, ठीक है, ठीक है, एक है जो पैसा सेव करते हैं या और एक है जो उसको प्रोडक्टिवली यूज करते हैं, ठीक है, बिजनेस, यानी एक जिनको पैसा चाहिए और एक जिनके पास पैसा है, सरप्लस है, ठीक है, जो इन्वेस्ट कर सकते हैं वो। तो डायरेक्टली इनके बीच में जो रास्ता है वो होता है कैपिटल मार्केट। अगर इनको डायरेक्ट पैसा लगाना है तो वो कैपिटल मार्केट्स के थ्रू डायरेक्टली लगा सकते हैं। ये बिजनेसेस डायरेक्टली कैपिटल मार्केट्स को अप्रोच कर सकते हैं और वहां पे डेट और इक्विटी के इंस्ट्रूमेंट्स रेस करके डायरेक्टली ये जो ऑडियंस है जो सेव कर रहे हैं पैसे, सेविंग वालों से डायरेक्टली पैसा ले सकते हैं। तो ये डायरेक्ट चैनल माना जाता है क्योंकि आप डायरेक्टली जो सेव कर रहा है, जो इन्वेस्ट कर रहा है, इन्वेस्टर से डायरेक्टली पैसा ले रहे हो, डायरेक्ट कनेक्शन है, कोई बीच में इंटरमीडिएरी नहीं है। मतलब प्रोसेस में हेल्प करने वाले इंटरमीडिएरीज हैं, पर एक दूसरे से डायरेक्टली ये पैसा लेन देन करते हैं और बिजनेसेस के बुक्स में डायरेक्टली ये इन्वेस्टर्स का ही नाम रिकॉर्ड होता है। क्लियर है? तो ये डायरेक्ट रूट होता है। और एक जो ट्रेडिशनल तरीका है इनडायरेक्ट वाला, जो आप पढ़ चुके हो, जो बैंक्स एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के थ्रू ये पैसा मोबिलाइज होता है, ठीक है, वो तो है ही कि आप पैसा देते हो बैंक में, सेविंग, करंट, एफ डी सब आप बनाते हो और ये पैसा फिर लोन की तरह इन बिजनेसेस को मिलता है। तो ये आपको पता ही है, ठीक है, इसको कहते हैं इनडायरेक्ट। ठीक है, ऐसे दो तरीके होते हैं फंड्स का, ठीक है, अलग अलग बेसिक्स में आप ये सब पढ़ चुके हो, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए, इसी की बात हो रही है। आ जाओ, तो it ensures, ठीक है, capital market ensures supply of capital from the saver to the investors through various forms of financial instruments, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू वो पैसा मोबिलाइज होता है। Mainly there are two kind of financial assets through which investors can invest in the capital market, that is debt and equity. Generally most of the investments happen in equity, but gradually debt instruments have gained steam. मतलब वो भी आग उगल रहे हैं और बहुत ज़्यादा यूज हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा अवेयरनेस बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा प्लेटफॉर्म्स भी आजकल बढ़ गए हैं डेट इंस्ट्रूमेंट जो ऑफर करते हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मोमेंटम गेन हो रहा है डेट इंस्ट्रूमेंट्स में भी। डेट इंस्ट्रूमेंट में प्रॉब्लम यही है कि बहुत हाई रिटर्न्स नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा अपीलिंग चीज़ें नहीं होती हैं, बराबर। लोगों को कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा कमाना है, वो एक जो पोटेंशियल होता है वो इक्विटी में ही होता है। तो लुभाने वाली जो क्वालिटीज़ होती हैं वो इक्विटी में होती हैं। इक्विटी आपको बहुत जल्दी लुभा लेगा, फंसा लेगा, इन्वेस्ट करने के लिए राजी कर लेगा। डेट में वैसा नहीं हो पाएगा क्योंकि डेट का एक लिमिटेड रिटर्न है, फिक्स रिटर्न आपको मिलता है, तो वो समझ रहे हो ना, वो एक लिमिटेड ऑडियंस को ही अपील कर पाता है, तो ये दिक्कत है।
बट ग्रेजुअली डेट इंस्ट्रूमेंट्स भी बहुत ज़्यादा चल रहा है और उसमें इन्वेस्ट करना बहुत ज़्यादा सेफ, बहुत ज़्यादा ईजी हो रहा है। बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स, बहुत ज़्यादा प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं जो डेट इंस्ट्रूमेंट्स को ऑफर करते हैं और बहुत ईजी और बहुत कन्वीनियंट वे में आप डेट में भी पैसा लगा सकते हो। क्लियर है? Traditionally funds could be in the form of debt और equity. Equity would mean money provided by shareholders without any repayment clause. ठीक है, सब बेसिक्स हैं एक टाइप का, आप समझ लो कि हम रिवीजन कर रहे हैं, आपके पूरे बेसिक्स को हम रिवाइज कर रहे हैं। ठीक है, तो आपको सब पता ही है कि इक्विटी में पैसा एक फिक्स टाइम के अंदर मिलता नहीं है वापस। जब तक कंपनी चल रही है पैसा वापस नहीं मिलता, जब कंपनी बंद होगी, जब आप लिक्विडेशन करोगे, जब आप पूरे एसेट्स बेचोगे, तब उन वो पैसे में से आप पैसा इक्विटी वालों को वापस करते हो। ठीक है, तो विदाउट एनी रिपेमेंट क्लॉज और creation of charge on the assets. ठीक है, इक्विटी का पैसा अनसिक्योर्ड होता है, कोई एसेट्स पे चार्ज भी क्रिएटेड नहीं होता है। Whereas debt would come along with the repayment clause, fixed tenure होता है भाई, दस साल या बीस साल या पचास साल जो भी है, डिपेंडिंग अपॉन वो सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड है। सिक्योर्ड में आपने पढ़ा हुआ है, डिबेंचर्स के केस में अगर आप सिक्योर्ड डिबेंचर्स इशू करते हो तो कंपनी लॉ के हिसाब से मैक्सिमम टेन इयर्स का ड्यूरेशन आता है, एक्सेप्शंस होते हैं उसमें, बट इन जनरल आप देखोगे तो टेन इयर्स का मैक्सिमम ड्यूरेशन होता है फॉर सिक्योर्ड डिबेंचर्स। अनसिक्योर्ड के लिए ऐसी कोई अपर लिमिट नहीं है। तो लॉ के हिसाब से आपको देखना होता है क्या अवेलेबल मैक्सिमम ड्यूरेशन होते हैं, लेकिन there is a repayment clause. Normally एक फिक्स ड्यूरेशन के ही रेडीमेबल डिबेंचर्स ही आप इशू करते हो और मैक्सिमम टाइम्स क्या होता है वो सिक्योर्ड भी होता है। ठीक है, with repayment clauses security for the loan. ठीक है, एसेट्स पे चार्ज भी क्रिएट किया जाता है एंड हाई फाइनेंशियल कॉस्ट। ठीक है, एक फिक्स्ड आपको कॉस्ट देनी पड़ती है, एक फिक्स्ड आउटफ्लो उसमें होता है और बाकायदा चार्ज भी क्रिएटेड है, मतलब आप डिफॉल्ट करोगे तो आपके एसेट्स वगैरह भी सेल आउट करके सामने वाला पैसा रिकवर कर सकता है। ठीक है, तो ये सब आपको फीचर्स पता ही हैं बेसिक डेट और इक्विटी के। A well functioning debt and equity markets allows the business to fund the investment flexibly and at a relatively low cost to existing shareholders. ठीक है, मार्केट है, अच्छा है, फ्लेक्सिबल है, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम्स हैं, तो बहुत आसानी से आप डेट इक्विटी रेस कर सकते हो। कॉस्ट भी काफ़ी कम लगता है, इन्वेस्टर्स को रिस्क भी कम फील होगा क्योंकि एक्टिव मार्केट है, बहुत ज़्यादा बायर्स एंड सेलर्स अवेलेबल होते हैं, तो बहुत सेफ लगता है और बहुत जितना सेफ लगेगा उतना उनका रिटर्न का एक्सपेक्टेशन कम होता है। जो उनका रिटर्न है वो आपका कॉस्ट होता है कंपनीज का। I hope आपको फाइनेंस में बेसिक पता ही है। उनकी जो रिटर्न की एक्सपेक्टेशन है, वो जो कमाते हैं वो आपका कॉस्ट होता है। तो अगर वो सेफ फील करेंगे तो उनकी एक्सपेक्टेशन कम होगी, कम एक्सपेक्टेशन होंगी तो उतनी आपकी कॉस्ट, कंपनीज की कॉस्ट, जो पैसा रेस कर रहा है उसकी कॉस्ट कम हो जाती है। क्लियर है?
Thereby contributing to the investments and growth. ठीक है, पैसा वो यूज करेंगे, पैसा बिजनेस कहाँ यूज करेगा, नए नए प्रोजेक्ट्स करेगा, नए नए बिजनेसेस में पैसा डालेगा। उसके अंदर भी वो करेगा क्या भाई, वही फिक्स्ड एसेट्स और वही वर्किंग कैपिटल होने वाला है। बिजनेस कोई भी हो, अगर आप फाइनेंस के नजरिए से कोई बिजनेस को देखोगे तो आपको कोई फर्क दिखेगा ही नहीं। सब बिजनेस में यही हो रहा है। आप पैसा कहाँ लगाते हो भाई, फिक्स्ड एसेट्स और वर्किंग कैपिटल में ही पैसा लगाते हो। अब एसेट्स के नाम सबके लिए अलग अलग होंगे। टेलीकॉम सेक्टर है तो उसके लिए टावर्स और वो सब फिक्स एसेट्स में आएंगे। अरे पर है तो फिक्स एसेट ही ना, कैटेगरी तो वही है, एसेट्स के नाम तो बदलेंगे। मैन्युफैक्चरिंग वाला है तो प्लांट मशीनरी फर्नीचर फिक्सचर वो सब अलग होगा, ट्रेडर है तो अलग होगा, सर्विस वाला है तो अलग होगा। समझ रहे हो, एसेट्स के नाम बदलेंगे, अरे पर है तो फिक्स एसेट्स ही ना। अकाउंटिंग एंगल से, फाइनेंस के एंगल से आप देखोगे तो वो है फिक्स्ड एसेट ही, यूज करने के लिए खरीदा है, उसको यूज करके आप कोई एक्टिविटी या गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हो जिसको आप आगे सेल करके कमाते हो। क्लियर है? तो it does not changes, nature of activity same होती है और उससे फिर आप इन्वेस्ट करते हो और अपने बिजनेस और अर्निंग्स को ग्रो करते हो। Striking the right mix of debt and equity would help a company to achieve optimum capital structure. करो याद, क्या होता है ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर? देखें कितनी याददाश्त है आपकी। तो क्या होता है ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर? ऐसा डेट इक्विटी का मिक्स, ऐसा डेट टू इक्विटी रेशो जहां पे आपका overall cost of capital minimum हो जाता है और एग्जैक्टली इन that range और एट that point आपका value of the firm maximise हो जाता है। उस डेट इक्विटी मिक्स को आप कहते हो ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर। ठीक है, तो आप वो अचीव करने के लिए ही पूरा ये डिसीजन मेकिंग कर रहे हो। एक राइट मिक्स आप अचीव करने की कोशिश कर रहे हो जहां पे आपका overall cost of capital minimise हो जाए। ठीक है, this would enable the company to fund its business requirements with minimum associated cost. ठीक है, मिनिमम कॉस्ट पे आपको पैसा रेज करना है, ये आपका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होता है फाइनेंसिंग लेते समय। ठीक है, two majority of the corporate houses are espousing the debt financing trajectory, मतलब लोग डेट को बहुत ज्यादा एग्रेसिवली यूज कर रहे हैं। आप डेट को लेवरेज नाम से भी पढ़ चुके हो, लेवरेज का मीनिंग, लेवरेज का इंपॉर्टेंस आपको ऑलरेडी पता है। आए ख्याल में थोड़ा सा याद दिला देता हूं कि लेवरेज में आप क्या कर सकते हो। फाइनेंशियल लेवरेज की हम बात कर रहे हैं, मतलब हम लोन्स यानी डेट की बात कर रहे हैं, बाहर का पैसा जो आप यूज करते हो जिसपे आपको एक फिक्स इंटरेस्ट देने की जरूरत पड़ती है, उस फंड्स की हम बात कर रहे हैं। तो उसमें आप बेसिकली क्या करते हो, ट्रेडिंग ऑन इक्विटी। याद आ रहा है, ट्रेडिंग ऑन इक्विटी का कंसेप्ट आपने पढ़ा होगा कि आप बाहर का पैसा यूज कर सकते हो, आउटसाइडर्स का पैसा यूज कर सकते हो जिसपे एक फिक्स रिटर्न आपको देना है और उस पे जितना भी आप उनको इंटरेस्ट दे रहे हो उनसे अगर आप ज्यादा कमाते हो तो आप अपने इक्विटी शेयर होल्डर्स का रिटर्न बढ़ा सकते हो। आए ख्याल में? तो एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर मैं डेट ले रहा हूँ, डिबेंचर्स इशू कर रहा हूँ, उस पर एट परसेंट पर एनम का रेट ऑफ इंटरेस्ट है और मेरा जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, आर ओ आई है, वो ट्वेल्व परसेंट है। मैं बारह परसेंट कमा रहा हूँ और उस पर कमा के जो डेट का पैसा मैंने लिया हुआ है उसमें सिर्फ मुझे एट परसेंट का ही कॉस्ट बेयर करना है। तो ट्वेल्व मैं कमा रहा हूँ, एट मेरा कॉस्ट है, सीधे सीधे four percent per rupee of debt में एडिशनल कमा रहा हूँ। और वो किसको बचता है? इक्विटी वालों को ही। किसका रिटर्न बढ़ेगा, किसके लिए ज्यादा पैसा बचता है? इक्विटी वालों का। तो इसको कहते हैं ट्रेडिंग ऑन इक्विटी। डेट अगर आप यूज कर रहे हो, फाइनेंशियल लेवरेज अगर आप ले रहे हो, तो आप ट्रेडिंग ऑन इक्विटी कर रहे हो। लेकिन ये डबल एज भी होता है, डबल एज स्वॉर्ड है। अगर आप उतना नहीं कमा पाए, जैसे आपका इंटरेस्ट का कॉस्ट है एट परसेंट, लेकिन अगर आप एट परसेंट भी नहीं कमा पाए तो वो नुकसान भी किसका होगा? इक्विटी वालों का। इसीलिए उसको कहते हैं ट्रेडिंग ऑन इक्विटी। इक्विटी पे आप बेट कर रहे हो, फायदा हुआ फेवरेबली आप उसको यूज कर पाए पैसों को तो फायदा इक्विटी वालों का होगा, और अगर आप उसको फेवरेबली यूज नहीं कर पाए, जितना इंटरेस्ट कॉस्ट है उतना भी नहीं कमा पाए, तो जो नुकसान होगा वो भी इक्विटी वालों का ही होगा। क्लियर है? तो एट परसेंट का अगर आपका इंटरेस्ट है लेकिन आप सिर्फ सिक्स परसेंट पर एनम ही रिटर्न कमा पाए उन पैसों पे, तो टू परसेंट का जो लॉस है वो इक्विटी वालों के जेब से जाता है। क्लियर है? तो फायदा हुआ तो भी इक्विटी का है, नुकसान हुआ तो भी इक्विटी का है। क्लियर है? तो डेट बहुत ज्यादा लोग, बहुत बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस यूज कर रहे हैं, और आजकल न्यूज में आप देखोगे तो अडानी ग्रुप इसका बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल है। ठीक है, अडानी ग्रुप सबसे ज्यादा एग्रेसिवली डेट को यूज करता है और वो उसके लिए कहीं ना कहीं फेमस या बदनाम भी है, क्योंकि अभी तक वो फेवरेबली यूज कर रहा है तो वो फेमस है, पर कब वो बदनाम हो जाएगा, कब डेट उसके अगेंस्ट जा सकती है, बोल नहीं सकते। इन्वेस्टर्स का एक्चुअली यही टेंशन है कि अभी तक फेवरेबली चल रहा है तो अच्छी बात है, लोग फायदा ले रहे हैं, मजे ले रहे हैं, वैल्यूएशन बढ़ते जा रहा है। लेकिन एनालिस्ट और बाकी जो लोग हैं, जो इंस्टीट्यूशनल प्लेयर्स हैं, उनको पता है कि ये डबल एज स्वॉर्ड है। अगर वो संभाल नहीं पाए डेट को तो वो सीधे सीधे डेट ट्रैप में भी फंस सकते हैं और सीधे उनका दुकान बंद भी हो सकता है। इतना मतलब हार्मफुल होता है डेट। अगर आप उसको संभाल पा रहे हो तो अच्छी बात है, आपको बहुत फायदा होगा, वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा जंप करेंगे, प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा आपके फास्ट ग्रो होंगे। लेकिन अगर आप उसको नहीं संभाल पाए, अगर आप कुछ अनसर्टनिटीज आपने फेस कर दी, कुछ रोड ब्लॉक्स आपके बिजनेस में आ गए, तो आप कैसे उसको हैंडल करोगे, सर्वाइव करोगे, ये भी बहुत बड़ा चैलेंज होता है। ठीक है, तो यही कंसर्न है डेट जो भी ज़्यादा यूज़ करते हैं कि जब बुरा वक्त आएगा तो वो कैसे सस्टेन करेंगे। अच्छा वक्त है तो फिर तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो वो है। तो डेट बहुत ज़्यादा आजकल यूज़ हो रही है, बहुत ज़्यादा फेमस भी हो रही है। डेट यूज़ करना अच्छी बात है जब तक आप उसको फेवरेबली यूज़ कर रहे हो। To finance their business expansion plans, ठीक है, finance their business expansion plan. ठीक है, एक्सपांशन प्लान है अगर आपका, नए ब्रांचेस आप खोलना चाहते हो या नए बिजनेसेस में एंटर करना चाहते हो, ठीक है, तो एक्सपांशन को काफी लोग डेट से फाइनेंस कर रहे हैं, जिसको आप एम एंड ए जो आप कहते हो, मर्जर एंड एक्विजिशंस, इसमें आप उसको लेवरेज्ड बायआउट्स भी कहते हो। याद आ रहा है, लेवरेज्ड बायआउट्स, क्या आप बायआउट्स कर रहे हो? बायआउट्स मतलब किसी बिजनेस को एक्वायर कर रहे हो सीधे, जिसको आप इनऑर्गेनिक ग्रोथ कहते हो। तो आप बायआउट्स कर रहे हो, लेकिन उसकी फंडिंग आप कैसे ले रहे हो? लोन से। तो ये बहुत ही रिस्की तरीका माना जाता है, क्योंकि वो बायआउट अगर आप अच्छे से यूज नहीं कर पाए, वो बिजनेस को चला नहीं पाए प्रॉपरली, या अपने बिजनेस के साथ उसको प्रॉपरली मर्ज या इंटीग्रेट नहीं कर पाए, तो आपका नुकसान भी बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि आपको एक फिक्स्ड रिटर्न देना है, क्योंकि आपने लोन लेके वो खरीदा है, तो एक फिक्स कॉस्ट चल रही है, ठीक है, तो आपके ऊपर बहुत बड़ा प्रेशर आ जाता है कि वो आपको अब सक्सेसफुली बिजनेस चलाना है और जितना कॉस्ट आपको वहां देना है उससे ज़्यादा कमाना है, ठीक है। तो एक्सपांशन प्लान्स और मर्जर एंड एक्विजिशंस ये जो है काफ़ी ज़्यादा आजकल डेट से फाइनेंस हो रहे हैं, ठीक है, इसको बहुत ज़्यादा एडॉप्ट किया जा रहा है, जो ये लिखा है एस्पाउसिंग मतलब एडॉप्ट करना, ठीक है। तो M and A, setting up of new businesses, जिसको आप एक्सपांशन ही कह सकते हो, डाइवर्सिफिकेशन कह सकते हो, ठीक है। तो ये जो भी जहां भी पैसे की नीड है, नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करने हैं, नए मार्केट्स में जाना है, किसी बिजनेस को एक्वायर करना है, या ऑल टुगेदर नए मार्केट में नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है, जिसको आप डाइवर्सिफिकेशन कहते हो, तो इन सब में काफी ज्यादा डेट को यूज किया जा रहा है। Currently in India, debt market in India comprises mainly of two segments, ठीक है, ये भी थोड़ा बहुत आप शायद आपको पता होगा। एक है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, ठीक है, जहां पे गवर्नमेंट, स्टेट, सेंट्रल गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटीज आके पैसा रेस करके जाते हैं, ठीक है, मतलब पैसा रेस करने वाले गवर्नमेंट होते हैं, ठीक है, कंसिस्टिंग ऑफ सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स, ठीक है। फिर कुछ इंस्ट्रूमेंट्स के नाम है Z C B, zero coupon bonds, floating rate notes या बॉन्ड्स, ट्रेजरी बिल्स जो गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट इशू करती है, आर बी आई इशू करता है on behalf of central government, और सेकंड है कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज मार्केट, ठीक है। बेसिकली कौन पैसा रेज कर रहा है उसके हिसाब से नाम दिए हैं। पहला आपका नाम है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मार्केट, जहां पे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज इशू करके पैसा रेज करके जाएगी डेट के फॉर्म में, और सेकंड है कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज मार्केट, जहां कंपनीज आएंगी, ठीक है। दो ऐसे सेगमेंट्स होते हैं डिपेंडिंग अपॉन कौन आ रहा है। गवर्नमेंट आ रहा है तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मार्केट आप कहोगे उस सेगमेंट को, और कंपनीज आ रही है तो कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज मार्केट, ठीक है। और फिर कॉर्पोरेट्स क्या क्या इशू करेंगे, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बॉन्ड्स, यानी उसमें banks and financial institution corporate में ही आएंगे, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आ रहा है तो उसके बॉन्ड्स आएंगे। पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग आ रहा है, ठीक है, तो वो पी एस यू बॉन्ड आएगा। अब कुछ लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स या पी एस यू वो कॉर्पोरेट्स हैं, ठीक है, वो कॉर्पोरेट सेक्टर में आएंगे। गवर्नमेंट मतलब जो प्रॉपर गवर्नमेंट है, सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट है, वो आर बी आई उसके बिहाफ पे वो सब करता है।
और कंपनीज जो हैं भले वो पी एस यू क्यों ना हो, वो इसमें आएंगी, ठीक है। Financial institutions, P S U bonds, debentures और कॉर्पोरेट बॉन्ड्स, ठीक है। तो ऐसे दो सेगमेंट्स हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज सबसे ज्यादा है क्योंकि उनका वॉल्यूम वैसे भी ज्यादा होता है। आप खुद सोच के देख लो ना, जो गवर्नमेंट चला रहा है उसको पैसे की जो नीड होगी, वो जो अमाउंट होगा वो तो यार कंपनी से बहुत ज़्यादा ही होगा ना। तो इसीलिए अगर आप वॉल्यूम या अमाउंट वाइज देखोगे तो गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज का बहुत ज़्यादा वॉल्यूम एंड अमाउंट होता है, फ्रीक्वेंसी होता है, वो डोमिनेट करता है पूरे डेट मार्केट को, ठीक है। Government securities form major part of market in terms of outstanding issues, कितने इश्यूज चल रहे हैं, कितना उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है और उसका day to day trading value कितना है। तो सबके मामले में डोमिनेट करता है, मेजर रोल प्ले करता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, ठीक है। आज की डेट में मतलब ऐसा स्टेटस है कि कॉर्पोरेट से ज्यादा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ज्यादा इशू होती है और चलती है और ज्यादा लिस्टेड है। क्लियर है? तो ये कुछ बैकग्राउंड आपको दिया गया है। अब एक समरी चार्ट दिया है जो मुझे नहीं लगता अभी आपको कुछ खास समझ में आएगा। पूरा जब हमारा चैप्टर या सिलेबस हो जाएगा उसके बाद आपको प्रॉपर अच्छे से आप इसको समझ पाओगे, ठीक है। तो अभी कुछ खास समझेगा नहीं, काफ़ी सारे नाम इसमें से आपने अभी तक पढ़े नहीं है तो फिर समझेंगे कैसे। तो ये चार्ट अपन बाद में पढ़ेंगे, ठीक है, बाद में पढ़ेंगे जब आप सारे टॉपिक्स पढ़ लोगे। बेसिकली ड्यूरेशन वाइज इसको स्प्लिट किया हुआ है और आपको इंस्ट्रूमेंट्स के नाम दिए, एग्जाम्पल्स दिए कि एक होता है लॉन्ग टर्म, एक होता है मीडियम टर्म और एक होता है शॉर्ट टर्म। अब प्रॉब्लम यह है कि आप एक लॉ के स्टूडेंट हो तो आपको ना हर जगह लॉ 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 ढूंढना रहता है, आपको फ्लेक्सिबिलिटी पसंद नहीं आती, आपको बस क्या करना है या एक रिजिड रास्ता क्या है वो आपको मतलब अच्छा लगता है। कि अब मैं अगर आपको बताऊं कि इसके ऊपर कोई लॉ नहीं है, how do you classify short term, medium and long term, इस पर कोई लॉ नहीं है, कहीं नहीं है। मतलब वो एक समझ रहे हो कस्टम होता है, तौर तरीका जो चल रहा है वो चलता है। लॉ में कहीं ऐसा प्रॉपरली डिफाइंड नहीं है कि इतना साल है तो अप टू इतना साल है तो शॉर्ट टर्म आएगा, ये रेंज में है तो मीडियम टर्म आएगा, ये इसके ऊपर आएगा तो लॉन्ग टर्म आएगा। लॉ में ऐसा नहीं है। तो अलग अलग बुक्स में आपको अलग अलग दिख सकता है, अलग अलग इंडस्ट्री में अलग अलग हो सकता है, अलग अलग कंट्री में भी अलग अलग हो सकता है, क्योंकि ये लॉ नहीं है, ठीक है। ये समझ रहे हो, ये कन्वीनियंस होता है। तो ऐसा कुछ प्रॉपर ड्यूरेशन नहीं है जो मैं आपको बता पाऊं कि इतने साल है तो यहाँ आएगा, इतने साल है तो यहाँ आएगा, इतने साल आएगा तो यहाँ आएगा। ऐसा कुछ वेल डिफाइंड डिफाइंड लॉ नहीं है इसके पीछे, ठीक है। तो ये अपन बाद में डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं, अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जैसे हमने ऊपर ही पढ़ा कि दो बेसिक सोर्सेस क्या होते हैं, डेट एंड इक्विटी। तो वही डिस्कशन अभी स्टार्ट होगा। डेट एंड इक्विटी क्या होता है, उसके फीचर्स क्या है, फिर उसके ऊपर थोड़ा बहुत लॉ क्या है वो भी हम थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत रेफरेंसेस पढ़ेंगे। और आगे चल के फिर हम पूरा चैप्टर ही पढ़ने वाले हैं कि अगर आपको इक्विटी इशू करना है तो पूरा हम आई सी डी आर पढ़ेंगे। आई सी डी आर काय के बारे में होता है भाई, इक्विटी शेयर्स के बारे में होता है। और कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज के बारे में होता है, उसके ऊपर पूरा आई सी डी आर है। तो जब भी कोई कंपनी को इक्विटी शेयर इशू करने हैं तो पूरा आई सी डी आर उसको फॉलो करना पड़ेगा, उसमें पूरा रिक्वायरमेंट्स लिखा हुआ है। फिर अगर आपको डेट रेस करना है तो वो एन सी एस के जो गाइडलाइंस हैं नॉन कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज में कवर होते हैं, तो फिर वो गाइडलाइंस फॉलो करके आपको रेस करना होता है। क्लियर है? अलग अलग सिक्योरिटीज के लिए अलग अलग गाइडलाइंस है। चलो let's start the basics. ठीक है, शेयर कैपिटल क्या है? शेयर कैपिटल आपको पता ही है कि सिर्फ कंपनी स्ट्रक्चर में नाम चलता है। ठीक है, capital which is represented by shares, capital which is represented by shares, ठीक है, उसको कहते हैं हम शेयर कैपिटल। शेयर्स बेसिकली दो टाइप के होते हैं भाई, इक्विटी और प्रेफरेंस। इक्विटी को आप प्यार से क्या कहते हो? ऑर्डिनरी शेयर्स, या इसी को आप कहते हो कॉमन शेयर्स। ठीक है, याद आ रहा है क्या? ऑर्डिनरी या कॉमन, क्योंकि इसमें कोई भी स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं है। इक्विटी में कोई भी स्पेशल फीचर नहीं है, कोई प्रायोरिटी नहीं है, कोई प्रेफरेंस नहीं है, सबसे आखिरी में नंबर लगता है हर जगह, इसीलिए उसको ऑर्डिनरी या कॉमन कहा जाता है। While preference shares enjoy the benefit of receiving their dividend distribution first as compared to equity, equity shareholders enjoy voting rights. ठीक है, तो सबसे मेजर डिफरेंशिएटिंग फैक्टर क्या है? Voting power. Date बोल लो, प्रेफरेंस शेयर बोल लो, इनके कंपैरिजन में इक्विटी कहां स्टैंड आउट करता है? Voting power. सिर्फ एकमात्र ऐसी कैटेगरी है, एकमात्र ऐसे शेयरहोल्डर्स हैं इक्विटी शेयरहोल्डर्स जिनको प्रॉपर वोटिंग पावर मिलता है। जो मेजर बड़े डिसीजन जो होता है वो वो शेयरहोल्डर्स, इक्विटी शेयरहोल्डर्स मिलके लेते हैं। क्लियर है? तो सबसे बड़ा फायदा यही है कि उनको वोटिंग पावर मिलता है in major company decisions including merger and acquisition. Just एक एग्जांपल दिया, सारे बड़े डिसीजंस में शेयरहोल्डर्स अप्रूवल लगता है और वहां पे वोटिंग होती है और शेयरहोल्डर्स यानी इक्विटी शेयरहोल्डर अपने वोटिंग पावर यूज करते हैं। ठीक है, तो मेजर डिस्टिंग्विशिंग फैक्टर क्या है? Voting rights. Preference shares have the right to receive dividend at a fixed rate before any dividend is paid to the equity shares. ठीक है, डिविडेंड के मामले में प्रेफरेंस होती है प्रेफरेंस शेयरहोल्डर्स को। Further, when the company is wound up, they have a right to return of the capital before that of equity shares. ठीक है, तो ये तो बचपन से आप पढ़ रहे हो, दो प्रेफरेंसेस होते हैं प्रेफरेंस शेयरहोल्डर्स को, एक है डिविडेंड के मामले में और एक है रीपेमेंट ऑफ कैपिटल के मामले में, इसीलिए उनका नाम होता है प्रेफरेंस शेयर्स। ठीक है, फिर हम कुछ एक्सेप्शनल सिचुएशंस भी पढ़ते हैं कि अगर डिफॉल्ट डिफॉल्ट है या कुछ प्रेफरेंस शेयर्स से रिलेटेड आप कोई डिसीजन ले रहे हो तो कुछ स्पेशल मीटिंग्स में उनको स्पेशल वोटिंग पावर भी मिलता है। ठीक है, preference shares may carry some more right such as right to participate in excess profit. ठीक है, टाइप्स भी आप पढ़ोगे आगे चल के, प्रेफरेंस शेयर्स के टाइप्स भी होते हैं, पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स भी होते हैं जिसमें आप एक्सेस प्रॉफिट्स को पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो अगर वैसा है, अगर आपके पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स हैं तो आपको एक्सेस प्रॉफिट्स में पार्टिसिपेट करने को मिलेगा। Which is which a specified dividend has been paid on equity और right to receive a premium at the time of redemption. ठीक है, या तो डिविडेंड बच गया, ज्यादा प्रॉफिट्स आ गए तो आपको एक्सेस डिविडेंड मिलेगा, या जब कंपनी बंद हो रही है, सारे लोगों को आपने पैसा दे दिया है, स्टिल पैसा बच रहा है, तो वहां पे भी सरप्लस होता है जिसको प्रीमियम नाम यहाँ पे दिया गया है, तो वो भी आप बांट सकते हो। मतलब दो टाइप के पार्टिसिपेशन होते हैं, एक डिविडेंड में हो सकता है और एक कैपिटल रिपेमेंट में भी हो सकता है अगर सरप्लस होता है तो, ठीक है, जो कि बहुत रेयर होता है। कंपनी बंद ही क्यों होती है? क्योंकि वो नुकसान में होती है, एसेट्स की वैल्यू कम होती है, लाइबिलिटीज की वैल्यू ज्यादा होती है और वो पूरा पैसा चुका नहीं पाती, इसलिए तो दुकान बंद होती है भाई। तो बहुत रेयर होता है, वॉलेंट्री वाइंडिंग अप में माइट भी होता होगा कि वॉलेंट्रीली आप अपना बिजनेस बंद कर रहे हो, लिक्विडेट कर रहे हो, तो हो सकता है उस केस में आपका सरप्लस हो। ठीक है, क्लियर है क्या? तो ये भी एक फीचर हो सकता है। सम मोर राइट्स भी प्रेफरेंस शेयर्स को मिल सकते हैं एक्सेस प्रॉफिट्स शेयर करने का। Preference shares are safer investment, ठीक है, as compare to equity. Equity के कंपैरिजन में प्रेफरेंस शेयर सेफ है, क्यों? फिक्स डिविडेंड मिलता है, प्रॉफिट है, हर साल फिक्स डिविडेंड मिलेगा, और जब बिजनेस बंद होगा इक्विटी वालों से पहले पैसा वापस मिल जाएगा, तो इन that sense वो सेफ है। In case companies wound up and its assets are being sold, the money that comes to from this sale is given to the shareholders. After all, shareholders invest in a business and own a portion of it. ठीक है, सबसे आखिरी में नंबर शेयरहोल्डर्स का लगेगा। The preference shares are most commonly issued by companies to institution. ठीक है, ये थोड़ा सा एक ऐसा पैराग्राफ है जो आपके लिए न्यू है कि प्रेफरेंस शेयर्स रियल लाइफ में भी आप देखोगे ना बहुत रेयर है, बहुत ही बहुत ही रेयर है। ठीक है, मैं डेफिनेटली आपके लिए सर्च करूंगा और अलग से आपको बताऊंगा कि रियल लाइफ में कौन से कंपनीज हैं जिन्होंने प्रेफरेंस शेयर इशू किए। मैं डेफिनेटली जैसे ही मुझे मिलता है मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, definitely will study that aspect also, क्योंकि डेट तो ऑलमोस्ट सब कंपनीज रेस करती हैं। कुछ कंपनी हम ऐसे भी देखेंगे आगे, मैं डिस्कशन में आपको बताऊंगा कि कुछ ऐसे बड़े बड़े कंपनीज भी हैं जिनका जीरो डेट है, मतलब फुल इक्विटी फाइनेंस कंपनीज हैं। रियल लाइफ में ऐसी भी कंपनीज हैं with full equity and zero debt, आए ख्याल में, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और कुछ कंपनीज, कितनी कंपनीज हैं, कौन सी कंपनीज हैं, कितना प्रेफरेंस शेयर रेस करते हैं, वो भी हम थोड़ा सा देख लेंगे। ठीक है, मैं आपको उसका भी एक पूरा थोड़ा सा एनालिसिस अलग से बाद में बताऊंगा। ठीक है, कि रियल लाइफ में क्या चलता है वो मैं बताऊंगा। तो प्रेफरेंस शेयर्स का नॉर्मली ना रिटेल जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जो छोटे इन्वेस्टर्स होते हैं, वो पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। प्रेफरेंस शेयर्स उनके लिए इतना अपीलिंग नहीं है। प्रेफरेंस शेयर्स अपीलिंग है इंस्टीट्यूशंस के लिए, जैसे बैंक्स हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो अगर किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो प्रेफरेंस शेयर्स को प्रेफर करते हैं क्योंकि वो सेफ है।
और ऐसे इंस्टीट्यूशन को ना वोटिंग पावर भी नहीं चाहिए होता है, वोटिंग पावर या कंपनी चलाने का कुछ खास उनको ऐसा मोटिव भी नहीं होता है, तो उनको भाई एक फिक्स डिविडेंड मिल जाए और थोड़ा सा सेफ हो तो उनको चल जाता है, ठीक है। तो वो प्रेफर करते हैं प्रेफरेंस शेयर्स को, ठीक है। तो ये डिस्कशन इस पैराग्राफ में है। Preference shares are most commonly issued by companies to the institution. For example banks and financial institutions may want to invest, ठीक है। यहाँ पे इन्वेस्टर कौन है? बैंक्स या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, मतलब एक नॉर्मल कंपनी है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होगी, वो इशू कर रही है बैंक्स या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, ठीक है। तो ये इन्वेस्टर्स हैं, मतलब ये आगे चल के अभी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स बनेंगे, ठीक है। तो आप बैंक्स या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ये इशू कर सकते हो, ठीक है। बट ये क्यों पैसा लगाते हैं? Do not want to bother with the hassles of fluctuating share prices. उनको एक्चुअली डे टू डे जो इतना फ्लक्चुएशन होता है इक्विटी शेयर्स में, प्राइसिंग में, ये उनको नहीं चाहिए। डेली होता है, आप थोड़ा सा भी अगर स्टॉक मार्केट फॉलो करते हो ना, आपको पता चलेगा कुछ ज़्यादा ही फ्लक्चुएशन आते हैं, ठीक है। अननेसेसरी मतलब टेंशन होता है, अननेसेसरी मतलब कंपनी का कुछ कुछ हो नहीं रहा बट फिर भी फ्लक्चुएशन चल ही रहे हैं, क्योंकि अदर फैक्टर्स की वजह से भी होता है। इकोनॉमी में क्या चल रहा है, इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, टेक्नोलॉजी, आपका जो भी चीज़ों से कनेक्शन होता है, कनेक्टेड चीज़ों में भी कुछ हो रहा है तो आपके शेयर का प्राइस अफेक्ट हो जाता है, जबकि आपकी कंपनी में कुछ खास चेंज नहीं हो रहा है, आपका वैसे ही चल रहा है, but still price on a daily basis, on a daily second change हो रहे हैं। तो ये बहुत मतलब कुछ लोगों को सही भी नहीं लगता है, ठीक है। In that case they would prefer to invest in companies preference shares. Companies on other end may need money but are unwilling to take a loan, ठीक है। कंपनीज भी प्रेफरेंस शेयर इशू क्यों करेंगी? क्योंकि वो डेट ले चुके हैं, उनको और डेट नहीं चाहिए और वो इक्विटी शेयर भी इशू नहीं करना चाहते हैं। तो बीच का रास्ता क्या है? तो ये जो बीच का रास्ता कंपनियां ढूंढती हैं उनके लिए प्रेफरेंस शेयर्स बेस्ट होते हैं, ठीक है। तो उनको लोन भी नहीं लेना है, कंपनीज के लिए दिया गया है, ठीक है। कंपनी को लोन नहीं लेना है लेकिन पैसे भी रेस करने हैं, तो प्रेफरेंस शेयर्स उनके लिए बेटर ऑप्शन होता है, ठीक है। So they will issue preference shares, ठीक है। तो ये एक नया पैराग्राफ था, ध्यान देना। बढ़े आगे, तो ये है भाई, ठीक है, इक्विटी प्रेफरेंस, इक्विटी का बेसिक नॉर्मल वाले plain voting rights, normal voting rights, और फिर एक अलग कैटेगरी जो आती है जो हम आगे चल के पढ़ने वाले हैं, डिफरेंशियल राइट्स, ठीक है। कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह अलाउ करता है कि आप डिफरेंशियल राइट्स के इक्विटी शेयर इशू कर सकते हो, ठीक है। आप डिफरेंशिएट कर सकते हो इन the rights. कौन से राइट्स? तो उसमें भी पूरा फ्लेक्सिबिलिटी दिया है, डिविडेंड, वोटिंग और अदरवाइज। कंपनीज एक्ट आपको फुल फ्लेक्सिबिलिटी देता है, आप कोई भी राइट में डिफरेंशिएशन क्रिएट कर सकते हो, अलग अलग क्लास के इक्विटी शेयर इशू कर सकते हो, डिविडेंड, वोटिंग पावर और अदरवाइज, कहीं भी आप कोई भी डिफरेंशिएशन क्रिएट कर सकते हो एज पर कंपनीज एक्ट, ठीक है।
फिर है प्रेफरेंस शेयर्स, ठीक है, ये भी आप पढ़ चुके हो बचपन से, रेडीमेबल इररेडीमेबल, लेकिन रियल लाइफ में आपको पता ही है कि रेडीमेबल प्रेफरेंस शेयर इशू होते हैं, इररेडीमेबल आप इशू नहीं कर सकते हो। एक्सेप्शंस हम पढ़ेंगे, बैंक वगैरह, banks and financial institution, N B F C को कुछ कुछ टाइप के इररेडीमेबल इंस्ट्रूमेंट्स भी इशू करना अलाउड होता है, आर बी आई उसको अलाउ करता है, वो अपन एक्सेप्शन में पढ़ेंगे। इन जनरल आप सिर्फ कंपनीज की बात करोगे तो रेडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स ही इशू होते हैं। फिर एक होता है क्यूमुलेटिव नॉन क्यूमुलेटिव, ठीक है, कि डिविडेंड अगर आप एक आध साल नहीं दे पाए क्योंकि आपके पास प्रॉफिट्स ही नहीं है तो वो लैप्स हो जाएंगे या कैरी फॉरवर्ड होंगे। तो अगर वो कैरी फॉरवर्ड होंगे और नेक्स्ट ईयर आपको देना पड़ेगा तो वो होता है क्यूमुलेटिव, जिसमें डिविडेंड कैरी फॉरवर्ड होते जाते हैं। क्यूमुलेटिव का मतलब होता है कैरी फॉरवर्ड होना, तो एक साल आपके पास प्रॉफिट्स नहीं है, कोई बात नहीं है, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा डिविडेंड, अगले साल फिर आपको दो साल का अमाउंट का डिविडेंड देना पड़ेगा। मतलब इन्वेस्टर्स के लिए सेफ होता है, इन्वेस्टर्स ऐसे प्रेफरेंस शेयर्स प्रेफर करेंगे जो क्यूमुलेटिव हो ताकि उनका नुकसान ना हो। और एक होता है नॉन क्यूमुलेटिव, जिसमें मतलब एक आध साल अगर आप प्रॉफिट्स नहीं है और डिविडेंड आप नहीं दे पाए तो वो अगले साल देने की जरूरत नहीं है, मतलब वो लैप्स हो जाते हैं, वो कैरी फॉरवर्ड नहीं होते हैं, ठीक है। तो investors non cumulative preference shares को ज्यादा प्रेफर नहीं करते हैं क्योंकि उनका उसमें नुकसान है। फिर होता है कन्वर्टेबल नॉन कन्वर्टेबल, ठीक है, ये सबसे बेसिक चीज है जो हम बार बार पढ़ेंगे। कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स क्या है, जो कन्वर्ट हो सकते हैं इन the equity shares, और नॉन कन्वर्टेबल मतलब जिसमें ऐसा कोई राइट नहीं है, ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं दिया है कि आप कन्वर्ट कर सको, ठीक है। तो ऑप्शन है, राइट आपने दिया है, कन्वर्ट कर सकते हैं कभी भी एट अ लेटर स्टेज, तो वो कन्वर्टेबल हो जाएंगे, और ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, प्लेन है, स्टार्टिंग से लेके एंड तक प्रेफरेंस शेयर ही रहने वाले हैं, तो वो होते हैं नॉन कन्वर्टेबल, ठीक है। और फिर जो मैंने आपको बातों बातों में बताया पार्टिसिपेटिंग एंड नॉन पार्टिसिपेटिंग, कि सरप्लस डिविडेंड या सरप्लस अगर बचता है लिक्विडेशन के वक्त तो उसमें पार्टिसिपेट करने का राइट है या नहीं है। तो एडिशनल सरप्लस में भी आप पार्टिसिपेट करोगे, ऐसा राइट आप दे रहे हो, तो वो होंगे पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स। और अगर ऐसा कोई राइट नहीं है, बस फिक्स्ड डिविडेंड मिलेगा, कितने भी प्रॉफिट्स हो, कितना भी प्रॉफिट बच जाए आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं मिलेगा, फिक्स मिलेगा, तो वो होते हैं नॉन पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स, ठीक है। तो जनरली बाय डिफॉल्ट कौन से प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं? रेडीमेबल। फीचर कौन सा होता है बेसिक मैं आपको बता रहा हूं। कुछ नहीं बोला है तो वो रेडीमेबल ही होते हैं, कुछ नहीं बोला है तो क्यूमुलेटिव होते हैं, क्यूमुलेटिव ज्यादा चलते हैं, कुछ नहीं बोला है तो नॉन कन्वर्टेबल होते हैं, कन्वर्ट करने का नॉर्मली ऑप्शन नहीं होता है, और कुछ नहीं बोला है तो नॉन पार्टिसिपेटिंग होते हैं, ठीक है। ये बाय डिफॉल्ट फीचर्स हैं। क्या है by default features? Redeemable, cumulative, non convertible, non participating. ये चार बेसिक फीचर्स हैं प्रेफरेंस शेयर्स के, ठीक है। क्लियर है क्या? देख लो।
क्लियर है? चलो बढ़े आगे। अब एक ओवरव्यू दिया हुआ है, ठीक है, ध्यान दो। Governing regulatory framework, regulatory framework मतलब क्या क्या लॉ हैं जो अप्लाई होते हैं अगर आप डेट और इक्विटी रेस करते हो, उस सिक्योरिटीज इशू करके पैसा रेस करते हो तो, for share capital and debt securities, ठीक है। पहले हम देख रहे हैं डेट, मतलब दोनों का ही है, डेट इक्विटी, पता नहीं यहाँ सिर्फ डेट क्यों लिखा है, डेट इक्विटी बोथ, ठीक है। सबसे पहले आता है कंपनीज एक्ट, ठीक है। सबसे बेसिक क्या आता है? Companies act. आप कुछ भी करोगे कंपनीज एक्ट पहले अप्लाई होगा, ठीक है। तो कंपनीज एक्ट और जो उसके करस्पॉन्डिंग रूल्स हैं, share capital and debenture rules, ठीक है। तो अगर आप इक्विटी या डेट रेस कर रहे हो तो आपको companies act and corresponding rules आपको फॉलो करने हैं। फिर अगर आप इक्विटी इशू कर रहे हो तो सेबी के आई सी डी आर गाइडलाइंस आप पे अप्लाई हो जाएंगे, ठीक है। आई सी डी आर किस पे अप्लाई होता है? इक्विटी प्लस कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज, ठीक है। इक्विटी एंड कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज आप इशू कर रहे हो तो आपको आई सी डी आर अप्लाई होगा। फिर अगर आप नॉन कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज इशू कर रहे हो, नॉन कन्वर्टेबल, ठीक है, तो आप पे ये गाइडलाइंस अप्लाई होंगी। इसको हम प्यार से कहेंगे N C S, non convertible security, issue and listing of N C S twenty twenty one, ठीक है। तो इसमें बेसिकली क्या आता है? नॉन कन्वर्टेबल डेट और plus non convertible and redeemable preference shares, ठीक है। ये दो सिक्योरिटीज एन सी एस में प्राइमरीली आती हैं, ठीक है। तो डेट और प्रेफरेंस शेयर अलग कर दिए हैं नॉन कन्वर्टेबल वाले, ठीक है। फिर जैसे ही आप कोई भी इक्विटी या डेट या कहीं से भी पैसा रेस करते हो, पब्लिक इशू से करते हो, तो आपको लिस्टिंग करानी पड़ती है। और जैसे ही आप कोई स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाते हो, लिस्ट होने के बाद आपको एल ओ डी आर कॉम्प्लाई करना होता है, ठीक है। ये लिस्टिंग के बाद का रेगुलर कॉम्प्लायंस है, ठीक है, रेगुलर पोस्ट लिस्टिंग कॉम्प्लायंस, ठीक है। तो वो एल ओ डी आर में आपको रहता है दो हज़ार पंद्रह। और फिर अगर आप बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो या एन बी एफ सी हो, बैंक या एन बी एफ सी हो, तो आपको साथ साथ में आर बी आई गाइडलाइंस भी फॉलो करनी पड़ती है, ठीक है। तो ये पूरा आपका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, डेट और इक्विटी रेस करने का रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है। सबसे पहला companies act and companies rules जो भी है करस्पॉन्डिंग। फिर अगर आप इक्विटी या कन्वर्टेबल इशू कर रहे हैं तो आई C D R, non convertible issue कर रहे हैं तो issue and listing of N C S regulations. फिर अगर आप बैंक या एन बी एफ सी हो तो आर बी आई गाइडलाइंस, और फिर जो भी आप हो या जो भी आप इशू कर रहे हो और आप अगर आप लिस्ट करा रहे हो तो आपको फिर L O D R guidelines follow करनी है, ठीक है। तो ये पूरा आपका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, ठीक है, for a normal corporate. Clear है? यहां तक क्लियर है क्या?
तो यहां से मैं नेक्स्ट पार्ट में आगे बढ़ूंगा, पूरा नेक्स्ट पार्ट में हम ये फ्रेमवर्क पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत ही बेसिक है, बहुत ही बेसिक है, बहुत ही ईजी है, फटाफट फटाफट आगे बढ़ेंगे, ठीक है। क्या होता है क्या नहीं होता है, इसके अंदर क्या क्या मतलब किस पे अप्लाई होता है, ये सब आपको पढ़ना है। पूरा हम ये फ्रेमवर्क पढ़ेंगे, फिर हम बेसिक स्टार्ट करेंगे और आगे इक्विटी शेयर्स, ठीक है, equity shares with differential rights, next part में सबसे इंपॉर्टेंट हम ये पढ़ने वाले हैं। इसमें भी मेनली हम पहले कंपनीज एक्ट के ही प्रोविजन पढ़ेंगे। मैंने आपको बताया था कि हम सेबी गाइडलाइंस भी पढ़ने वाले हैं, पर हम कंपनीज एक्ट के भी गाइडलाइंस काफी जगह पढ़ने वाले हैं। तो डिफरेंशियल राइट्स में भी हम कंपनीज एक्ट के भी पूरे गाइडलाइंस पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पूरा हम कंपनीज एक्ट एंड रूल्स पढ़ेंगे डिफरेंशियल राइट्स के बारे में, ठीक है। फिर प्रेफरेंस शेयर्स के पूरा बेसिक टाइप्स और रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़ेंगे, section fifty five of companies act पूरा जो होता है, ठीक है। फिर वोटिंग राइट्स क्या होते हैं, कंपैरिजन, ठीक है। सब देखो बहुत बेसिक है, रिविजनरी फॉर्मेट में है, तो हम थोड़ा फटाफट फटाफट ही पढ़ेंगे, क्योंकि I am assuming कि इतना बेसिक तो आपको सब आता ही होगा। I am surprised कि ये प्रोफेशनल लेवल पे रखा ही क्यों है, जरूरत ही नहीं थी, नहीं भी देते तो कुछ खास मुझे नहीं लगता फर्क पड़ता है, बट दिया है तो चलो अपने को पढ़ना है, उस हिसाब से हम पढ़ेंगे, ठीक है। और फिर यहां से हम स्टार्ट करेंगे टाइप्स ऑफ इशू, ठीक है। यहां से हमारा प्रॉपर जो है कॉर्पोरेट फाइनेंस यहां से स्टार्ट होगा, ठीक है। क्या क्या टाइप के इश्यूज होते हैं अलग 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 अलग, ठीक है। फिर एक एक सिक्योरिटी या एक एक सोर्स को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पार्ट में आगे बढ़ेंगे, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.